फिल्म की कहानी कुछ ऐसी है। अहमदाबाद में रहने वाला सत्यप्रेम उर्फ सत्तू Kartik Aaryan बेरोजगार है। एलएलबी फाइनल ईयर में फेल होने के बाद वो फिलहाल घर पर ही अपने पापा, मम्मी और बहन के साथ रहता है। अपने सारे दोस्तों की शादी हो जाने के चलते सत्तू मोहल्ले का इकलौता कुंवारा लड़का है, जो रोजाना अपनी शादी के सपने देखता है। करीब एक साल पहले गरबा नाइट में सत्तू की मुलाकात कथा kiara Advani से हुई थी। शादी के लिए मरे जा रहे सत्तू ने सीधे सीधे कथा को प्रपोज भी कर दिया, लेकिन उसने पहले से बॉयफ्रेंड होने के चलते सत्तू को भाव नहीं दिया। लेकिन इस साल नवरात्रि में सत्तू को जैसे ही पता चलता है कि कथा का ब्रेकअप हो गया है तो वो दोबारा चांस मारने उसके घर पहुंच जाता है। लेकिन वहां कुछ ऐसी घटना घटती है कि कथा के पिता उसकी शादी सत्तू के साथ कर देते हैं। कथा इसके लिए राजी नहीं थी, लेकिन पिता के दबाव में उसे ऐसा करना पड़ता है। बेटे की शादी बड़े बाप की बेटी से होने के चलते सत्तू के घरवाले बेहद खुश हैं, लेकिन शादी के बाद सत्तू और उसके घरवालों का सामना कथा की जिंदगी से जुड़ी एक ऐसी हकीकत से होता है जो उन्हें हिलाकर रख देती है। फिल्म की बाकी कहानी जानने के लिए आपको सिनेमाघर जाना होगा।